लीजिए, अब एक और पौराणिक शो जल्द ही ऑडियंस को अलविदा कहने वाला है। जी हाँ, Dangal Tv का शो Jai Hanuman संकट मोचन नाम तिहारो भी अब जल्द ही ऑडियंस को अलविदा कह देगा। तो चलिए जानते हैं इस शो का Last Episode किस दिन टेलीकास्ट होगा। Dangal Tv का शो Jai Hanuman संकट मोचन नाम तिहारो 23 अगस्त से शुरू हुआ था और अब शो जल्द ही महज तीन महीनों के अंदर ही Off Air होने जा रहा है। जी हाँ, इस शो का Last Episode थर्ड दिसंबर को टेलीकास्ट होगा। शो में हनुमान का लीड रोल करने वाले एक्टर राम यशवर्धन शो को Off Air होने को लेकर कहते हैं, हाँ, शो खत्म हो रहा है। यह एक छोटी यात्रा रही है, लेकिन मैंने बहुत कुछ सीखा है और इस किरदार को निभाने के लिए अपनी पूरी क्षमता से कड़ी मेहनत की है। हनुमान की भूमिका निभाना एक आशीर्वाद रहा है और मुझे लगता है कि भगवान ने खुद मुझे भूमिका के लिए चुना है। वो आगे कहते हैं, मुझे नहीं पता कि क्या हुआ, भले ही यह अच्छा चल रहा था, चैनल ने अचानक इसे बंद करने का फैसला किया। अभिनेताओं से ज़्यादा यूनिट एक शो की स्थापना पर बहुत अधिक मेहनत करती है, इसलिए यह वास्तव में सभी के लिए निराशाजनक है। हालांकि सात आठ शो में काम करने के बाद मैं समझता हूं कि यह व्यवसाय का एक हिस्सा है, जो शुरू हुआ है वो ख़त्म होना ही है, अतः निराशा की कोई बात नहीं है। वास्तव में मैं इस शो के साथ एक अभिनेता के रूप में विकसित हुआ हूँ। यह एक उपयोगी यात्रा रही है। मुझे यकीन है कि हमारे लिए कुछ अच्छा होने वाला है। Jai Hanuman शो में हमको काफ़ी अनसुनी नई गाथाएं देखने को मिली और अब शो का Last Episode थर्ड दिसंबर को टेलीकास्ट होगा और इसको रिप्लेस करेगा नया कॉमेडी शो फव्वारा चौक, जिसको कि भारती सिंह और हर्ष लिम्बाचिया लेकर के आ रहे हैं। लेकिन शो Jai Hanuman संकट मोचन नाम तिहारों को भी ऑडियंस काफ़ी मिस करने वाली है। तो वहीं पौराणिक शोज इन दिनों टीवी पर बिल्कुल भी नहीं बचे हैं। सेकेंड दिसंबर को शो यशोमती मैया के नंदलाला Off Air हो रहा है, तो वहीं थर्ड दिसंबर को Jai Hanuman Off Air होगा और टेन दिसंबर को धर्म योद्धा गरुड़ ऑडियंस को अलविदा कहने वाला है। अब बचा है सिर्फ स्टार भारत पर शो राधा कृष्ण और अतरंगी पर चल रहा परशुराम सीजन टू, यानी कि अब पौराणिक शोज का युग समाप्त हो रहा है। आप शो Jai Hanuman को कितना मिस करने वाले हैं, हमें बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।